अनार में साइटो केमिकल और एंटी आक्सिडेंट होता है जो दिल को दुरुस्त बनाए रखता है और धमनियों को हेल्दी रखता है एवकेडो धमनियों को साफ रखने वाले फूड में सबसे जादा अच्छा होता है हर महिलाएं प्रते दिन इसवल का सेवन करें तो उनके शरीर में बैट कॉलस्टरॉल की छुट्टी हो जाएगी और उनके शरीर में रखत का संचार अच्छी तरह होगा साबू तनाज साबू तनाज में फाइबर की मात्रा बहुत जादा होती है यह शरीर में खून से कॉलस्टरॉल की बाइडिंग रखता है और रक्त को शुद भी बनाये रखता है साबू तनाज में ब्राउन राइस, ओटमील, होल, वाइट पैड को खाया जा सकता है ग्रीन टी ग्रीन टी में एंटी ऑक्सडेंट भरपूर मात्रा में होते हैं दिन में दो कप ग्रीन टी बाडी को हमेशा फिट रखती है नट्स नट्स में विटमिन E, ओमेगा 3 पैटी एसिड और फाइबर होता है जो की धमनियों को क्लीन करने में सायक होता है ओलिव वाइल, जैतुन का तेल महिलाओं के लिए जैतुन का तेल बहुत लाबकारी होता है इससे उनके शिरीर में वसा की मात्र कम हो जाती है और कॉलेस्टॉल भी घट जाता है दालचीनी किसी भी भूजन में दालचीनी का इस्तेमाल करने से खाना सिर्फ लजीजी नहीं बलकी हल्दी भी बन जाता है यह 26 परतीशत कॉलेस्टॉल को घटा देता है ब्रॉकली ब्रॉकली में भरपूर मात्र में विटमीन होता है जिस के कारण शरीर में कॉलेस्टॉल जादा नहीं होता और शरीर का उट रख चाब भी कंट्रोल में रहता है महिलाओं को हफ़ते में कम से कम एक बार ब्रॉकली का सेवन अवश्य करना चाहिए हल्दी हल्दी में कुर्क्युमीन नामक तत्व होता है जो धम्नियों को क्लीन रखता है वैसे भी हल्दी औश्टिक गुर्णों से भरपूर मानी जाती है पालक हरी पत्यदार सबज्चयों में पालक का नाम सबसे पहले आता है यह पोटेशियम से भरपूर होती है और इसमें आइरन भी काफी ज्यादा मात्रा में होता है आइरन की मात्रा शरीर में प्रयाप्त होने से अक्सीजन का प्रयाप्त होता है